दोस्तों ये खड़ी हुई है brand new Bajaj Pulsar NS200 and brand new Bajaj Pulsar N250। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इस दोनों बाइक के बीच में Detailed Comparison करने वाले हैं। और आपको एक बात बताऊं, दोनों बाइक का जो प्राइस है वो ऑलमोस्ट सेम हो चुका है। ऑलमोस्ट इन द सेंस बहुत ही कम प्राइस डिफरेंस अब हमें दोनों बाइक में देखने को मिलता है। सो भाई बात निकल के आती है कि भाई अब NS 200 लेना चाहिए फिर N250 लेना चाहिए। सो इस वीडियो में आपको मैं डिटेल में कंपैरिजन बताऊंगा जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि आपको दोस्तों NS के साथ में जाना है फिर N series के साथ में जाना है। सो आज की जो वीडियो है दोस्तों आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्लस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप ये दोनों बाइक का बीच का Detailed Comparison जानना चाहते हैं इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा, डिटेल में आपको मैं सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं दोनों बाइक के प्राइस के बारे में। दोनों बाइक में हमें कितना प्राइस डिफरेंस देखने को मिल रहा है और वही बात है कि दोनों में आपको जो प्राइस का डिफरेंस है वो आपको ऑलमोस्ट ना के बराबर देखने को मिलेगा। दोस्तों NS 200 ex showroom price आ रही है लगभग one lakh forty nine thousand, एक लाख उनचास हज़ार रुपये के आसपास की आपको NS 200 ex showroom price मिल जाती है। वो अगर मैं बात करूँ N250 के बारे में तो N250 आ रही है लगभग वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, एक लाख पचास हज़ार रुपये के आसपास की जो आपको एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। यानी कि दोनों का अगर आप प्राइस कंपैरिजन करें तो दोनों में आपको ऑलमोस्ट सिर्फ और सिर्फ कितना प्राइस डिफरेंस मिल रहा है, आपको मिल रहा है ऑलमोस्ट वन थाउजेंड रुपीज़, एक हज़ार रुपये के आसपास इसका जो प्राइस डिफरेंस है वो आपको दोनों बाइक में देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी कम प्राइस डिफरेंस आपको दोनों बाइक में देखने को मिलेगा। चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों दोनों के Detailed Comparison में। सबसे पहले आप दोनों बाइक का फ्रंट लुक देखिए कितना प्यारा है। मैं पहले दोनों की की ऑन कर लेता हूँ, आप और अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। देखिए मैंने दोनों की की ऑन कर दी, ये आप देख पा रहे हैं कि दोनों में आपको जो है ना एलईडी डीआरएल लाइट आपको देखने को मिल जाता है। सबसे पहले आप N250 की एलईडी डीआरएल लाइट देखिए और यहाँ पे आप NS की एलईडी डीआरएल लाइट देखिए। अब आप कमेंट करके बताइए कि दोनों में आपको किसकी डीआरएल लाइट ज़्यादा बेहतर लग रही है। हालांकि दोनों की डीआरएल लाइट जो है काफ़ी प्यारी लगती है, कंपनी ने दोनों की जो डीआरएल लाइट है काफ़ी अच्छा दिया है। मेन लाइट में आते हैं दोस्तों, मेन लाइट में ना दोनों में बहुत बड़ा फ़र्क है। देखिए NS 200 में ना आपको फुली एलईडी लाइट आपको देखने को मिलता है। एक लो बीम और एक हाई बीम में आपको पास मार के दिखाता हूँ। ये एनसी कंपनी ने यहाँ पे जो है फुली एलईडी जो लाइट है इस बाइक में ऑफर किया हुआ है। इस लाइट की इल्यूमिनेशन प्लस जो विजिबिलिटी है वो भी आपको यहाँ पे बहुत अच्छी मिल जाती है। काफ़ी अच्छी जो लाइट है दोस्तों कंपनी यहाँ पे इसमें ऑफर की हुई है। वही अगर मैं बात करूँ N250 के बारे में तो N250 में आपको दोस्तों सिंगल एलईडी प्रोजेक्टर लाइट मिलती है। मैं आपको पास मार के दिखाता हूँ कैसी सिंगल जो एलईडी प्रोजेक्टर लाइट है आपको N250 में देखने को मिलेगी। इसकी भी जो एलईडी प्रोजेक्टर लाइट है काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। टनल सिंगल लैब दोनों के सेम है, दोनों में आपको जो है एलईडी टनल सिंगल लैब आपको देखने को मिल जाता है। ठीक, बात करें फ्रंट सस्पेंशन के बारे में दोस्तों, फ्रंट सस्पेंशन में वहाँ पे फ़र्क है। वैसे तो देखिए आप देखेंगे तो दोनों में आपको यू एस डी यानी कि अप से डाउन सस्पेंशन मिलता है, बस एन एस में नॉर्मल है, उसमें गोल्डन कलर के आते हैं, उसके थोड़े मोटे हैं, उसके लगभग थर्टी सेवन एम एम है और इसके लगभग ना फोर्टी यानी थर्टी वन एम एम के आसपास के मिलेंगे। उसके सस्पेंशन थोड़े से बड़े हैं इसके कंपेयर में। टायर साइज़ में थोड़ा सा फ़र्क है, एन एस में आपको हंड्रेड एटी का टायर मिलता है, एन टू फिफ्टी में आपको जो है वन वन जीरो सेवेंटी के आसपास के जो टायर साइज़ है वो आपको देखने को मिल जाता है। चलिए अब चलते हैं दोस्तों दोनों के इंजन कंपैरिजन की तरफ। देखिए इंजन में यहाँ पे ना, लेकिन दोस्तों फ़र्क ये है कि एक तरफ है ऑयल कूलिंग इंजन और एक तरफ है लिक्विड कूल इंजन। दोस्तों एन एस में आपको one double nine point five C C का liquid cool four stroke S O S C single cylinder जो इंजन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। वही दोस्तों अगर मैं बात करूँ अपनी एन टू फिफ्टी के बारे में, दोस्तों एन टू फिफ्टी में आपको इंजन टाइप में बजाज की तरफ से two forty nine point zero seven C C का oil cool four stroke S O S C two valve single cylinder engine आपको बाइक में देखने को मिलेगा। दोस्तों एन टू फिफ्टी जो है ना ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव का पी एस पावर जनरेट करती है एंड ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव का टॉर्क जनरेट करती है। एन एस दोस्तों ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव का पी एस पावर जनरेट करती है, एटीन पॉइंट सेवन का टॉर्क जनरेट करती है। देखिए यहाँ पे अगर आप कंपेयर करें तो जाहिर सी बात है जो टॉर्क हमें एन एस में ज़्यादा देखने को मिल रहा है, लेकिन भाई परफॉर्मेंस वाइज अगर मैं बात करूँ तो दोनों की परफॉर्मेंस भाई सेम ऑलमोस्ट सेम है, बट यार एन टू फिफ्टी में ना थोड़ा सा जो आपको ना टॉर्क जो है वो फील होगा, क्योंकि टॉर्क ज़्यादा है, आपको थोड़ा सा वो चीज़ वहाँ पे पता चलने वाली है। कूलिंग सिस्टम में एन एस में आप देख पा रहे हैं रेडिएटर यानी कि लिक्विड कूलर है और यहाँ पे आपको एन टू फिफ्टी में ऑयल कूलिंग इंजन देखने को मिल जाता है। प्लस दोस्तों आपको बता दूँ यहाँ पे एक मेजर फ़र्क ये है कि अपनी जो दोस्तों एन एस है उसमें आप लोगों को ना छः गियर देखने को मिलेगा, बट अपनी जो एन टू फिफ्टी है इसमें आपको पाँच गियर देखने को मिलता है। ठीक, एक चीज़ का और फ़र्क है कि अपनी जो एन टू फिफ्टी है इसमें दोस्तों आप लोगों को जो है ना स्लीपर क्लच भी देखने को मिलता है, बट अपनी एन एस दोस्तों में आपको जो स्लीपर क्लच है दोस्तों वो आपको देखने को नहीं मिलता। बाकी E twenty B S six norms के साथ में दोनों बाइक हमें इंडियन मार्केट में देखने को मिल जाती है। सो तो दोस्तों दोनों का इंजन स्पेसिफिकेशन जैसे आपने देखा कि इंजन में देखिए दोनों का इंजन सेगमेंट तो काफ़ी अलग है, क्योंकि एक तरफ है ऑयल कूलिंग इंजन और एक तरफ है लिक्विड कूलिंग इंजन, बट ये है कि परफॉर्मेंस आपको जो है दोनों बाइक पे जो है ज़्यादा फ़र्क आपको देखने को नहीं मिलता। तो ये था दोस्तों दोनों बाइक का डिटेल इंजन स्पेसिफिकेशन। बात कर ले माइलेज के बारे में, देखिए माइलेज दोनों बाइक का ऑलमोस्ट सेम है, फोर्टी चालीस के आसपास का माइलेज दोनों बाइक ऑफर कर देती है। जीरो टू हंड्रेड में दोनों बाइक को ऑलमोस्ट टेन सेकेंड के आसपास के लगते हैं। Top speed N two fifty का one forty five kilometre per hour है, एन एस का लगभग वन फोर्टी किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो टॉप स्पीड है वो आपको देखने को मिल जाती है। तो ये दोस्तों दोनों का डिटेल इंजन कंपेरिजन। अब आते हैं दोस्तों दोनों ही बाइक के रियर प्रोफाइल की तरफ। देखिए रियर में जो टेल लाइट है वो आपको दोनों में एलईडी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ से देखिए दोनों की जो टेल लाइट है आपको एलईडी देखने को मिल रही है और यहाँ पे दोनों का काफ़ी अलग है, देख पा रहे हैं आप, ये अपने एन सीरीज़ की है ठीक है, और ये अपनी एन एस सीरीज़ की, अब आप कमेंट करके बताना दोनों की टेल लाइट में किसकी बेहतर टेल लाइट आपको लग रही है। रियर में दोस्तों इसमें एन एन में आपको लोगों को ना 230 एम की प्लेट मिलती है, एन एस में भी आपको 230 एम की प्लेट मिल जाती है। सस्पेंशन में यहाँ पे आपको एन एस में आपको नाइट्रो मोनोसॉक एब्जॉर्बर मिलेंगे, ठीक है, मोनोसॉक सस्पेंशन मिलते हैं, और यहाँ पे दोस्तों आपको नॉर्मल सस्पें नॉर्मल मोनोसॉक सस्पेंशन मिल जाते हैं। ये अपनी N250 का एग्जॉस्ट है और यहाँ पे आपको एन एस में जो है ना अंडर बेली एग्जॉस्ट आपको देखने को मिल जाता है। तो ये थोड़ा सा फ़र्क आपको मिलेगा, माइनर फ़र्क है, ज़्यादा फ़र्क नहीं कह सकते हैं। सीट में दोनों में ना स्प्लिट सीट मिलता है, आप देख पा रहे हैं अपनी N250 का सीट है और अपनी एन एस का सीट है। दोस्तों N250 की सीट थोड़ी सी प्रीमियम लगती है as compare to N S two hundred. बाकी आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको दोनों में किसकी सीट ज़्यादा बेहतर लग रही है। चलिए अब चलते हैं दोस्तों स्पीडोमीटर की तरफ। ठीक है, पहले मैं आपको ना NS200 का स्पीडोमीटर आपको मैं दिखाना चाहूँगा। दोस्तों NS200 में ना आपको फुली डिजिटल मीटर आपको इस पर देखने को मिलेगा। इसमें आपको जो फीचर है आपको काफ़ी सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं। जैसे सबसे पहले स्पीडोमीटर है, जिसे टेवी जिसे हम टेकोमीटर भी कहते हैं। यहाँ पे आपको नेविगेशन मिलता है, ये रिफ्यूल है, ये ब्लूटूथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का इंडिकेटर है, साइड स्टैंड इंडिकेटर है, यहाँ पे आपको लो फ्यूल इंडिकेटर है, गियर इंडिकेटर है, प्लस यहाँ पे आपको trip one, trip B, average fuel economic indicator, service reminder and oil cooling engine oil मतलब लो ऑयल इंडिकेटर मिल जाता है। दो स्विचेज है जिससे आप जिससे आप इसके स्पीडोमीटर को कंट्रोल कर सकते हैं। बाकी स्विचेस पास switch, speedometer controller, turn signal है, हॉर्न, इंजन किल स्विच, एक हज़ार का स्विच प्लस एक सेल्फ का स्विच आपको इस बाइक में मिल जाता है। बात कर लेते हैं दोस्तों अब हम अपनी N250 के बारे में। देखिए N250 जो है ना, इसमें दोस्तों आप लोगों को फुली डिजिटल मीटर आपको इसमें भी देखने को मिलेगा, बट दोस्तों इसमें आपको जो फीचर है ना आपको थोड़े ज़्यादा देखने को मिलते हैं। देखिए फीचर में इसमें भी आपको जो है ना सबसे पहले टेकोमीटर मिल रहा है, इसे आरपीएम मीटर भी कहते हैं। यहाँ पे नेविगेशन है, रिफ्यूल इंडिकेटर है, गियर इंडिकेटर है, ओडोमीटर है, फ्यूल इंडिकेटर है, उसके बाद trip one, trip B, distance to empty indicator, service reminder, low oil indicator, low battery indicator, सारे फीचर मिलेंगे। बट दोस्तों इसमें ना आपको राइडिंग मोड्स भी मिलता है। जैसे अभी ये ऑफ रोड मोड में है, ठीक है, उसके बाद इसमें आपको रोड मोड मिलता है, ठीक है, देख पा रहे रोड मोड है, ठीक है, रोड मोड के बाद आपको एक रेन मोड मिलता है। तो मोड्स आपको इसमें ज़्यादा मिलेंगे अपनी N250 में, जो कि एन एस में नहीं आता। स्विचेस में इसमें भी ये पास स्विच है, ठीक है, स्पीडोमीटर कंट्रोलर है, turn signal है, हॉर्न, इंजन किल स्विच, हज़ार का स्विच और एक सेल्फ का स्विच आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। तो ये था दोस्तों दोनों बाइक का डिटेल इंजन स्पेसिफिकेशन, मैंने दोनों बाइक के बारे में आपको डिटेल में बताया। अब वो आप पे डिपेंड करता है दोस्तों आपको कौन सी लेनी है, NS200 या फिर N N S N two fifty. ठीक है, मेरे हिसाब से दोस्तों N250 थोड़ी लेटेस्ट जनरेशन है और एन एस तो एन एस है, आप पे डिपेंड करता है भाई दोनों में आपको कौन सी लेना है, क्योंकि दोनों ही बाइक अपनी जगह, अपनी जगह पे बहुत अच्छी बाइक निकल कर आती है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।